हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बात करेंगे विमेंस बिग बैश लीग के होने वाले मैच नंबर सेवन के बारे में। तो मैं आपको उतनी इन्फॉर्मेशन और उतने ही स्टैट्स शेयर करूंगा जो आपको एक बड़ी विनिंग करवा सकता है। डब्ल्यू बी बी एल में अभी तक छः मैच हुए हैं, एक मैच हम कवर नहीं कर पाए, जो मॉर्निंग में आज आठ बज के दस मिनट पे एक मैच हुआ था। ये जो आठ दस था, हम लोगों ने टाइम को ध्यान से नहीं देखा, हम लोगों को लगा कि आठ पचास में मैच है, जनरली ये टाइम है, तो इसलिए हम लोग कवर नहीं कर पाए। हमने मेंबर्स को ज्वाइन करने भी नहीं बोला था, इसलिए मैच कवर नहीं हो पाया। लेकिन जो दूसरा मैच हमने कवर किया था, आसानी से हमने यहाँ पे क्लीन स्वीप किया। एक कॉन्टेस्ट हमने ज्वाइन किया था पच्चीस हज़ार वाला, एंड यहाँ पे हमने sixty seven thousand five hundred win किया। लगभग सेम ओपोनेंट सारे मेंबर के पास थे। ये हमारी टीम थी, captain Gardner, Athapaththu vice captain, बाकी टीम का कॉम्बिनेशन आप देख सकते हो। अब आपको एक काम करना है, जितनी बातें मैं बताता जा रहा हूँ, आप एक मोबाइल में ड्रीम इलेवन खोल के रखो, उसको देखो, प्लेयर को देखो और उसके अकॉर्डिंग आप टीम बनाते रहो। इससे आपको ग्रैंड लीग में भी टीम बनाने में हेल्प मिलेगी। एक मोबाइल से आप वीडियो देखो और एक से आपको सारी चीज़ें करनी है। ये जो मैच होने वाला है, ये होने वाला है जंक्शन ओवल मेलबोर्न में। यहाँ की अगर मैं पिच की बात करूँ, यहाँ बहुत अच्छे रन बनते हैं। इस टूर्नामेंट में ऑलरेडी एक मैच यहाँ हो चुका है जिसमें 187 रन बना था। वो मैच था ब्रिस्बेन हीट विमेन और मेलबोर्न रेनेगेड्स विमेन का। 187 बना था और सामने वाली टीम मेलबोर्न रेनेगेड्स 181 ही बना पाई थी। यानी दोनों इनिंग में यहाँ पे अच्छी बैटिंग होती है। और आपको पता है विमेंस का गेम है तो स्पिनर कैसे पीछे रहेंगे। उसमें स्पिनर्स ने तेरह विकेट लिए थे और पेसर्स को मात्र तीन विकेट मिले थे। तो पूरे टूर्नामेंट की आपको यही कहानी देखने को मिलेगी। आपको क्या देखने को मिलेगा कि डब्ल्यू बी बी एल में स्पिनर्स को बहुत विकेट मिलेंगे और रन बड़े बड़े बनेंगे। आज जैसे आपने देखा कि सेंचुरी मार दिया था ग्रास हैरिस ने। इसके अलावा बहुत अच्छी बैटिंग किया था सिडनी थंडर की टीम ने, जो हमने एक्सपेक्ट नहीं किया था। लेकिन टीम का कॉम्बिनेशन जब बेस्ट होता है तो आपको कुछ भी सोचने की ज़रूरत नहीं होती है। तो यहाँ पे जल्दी से मैं आपको बता देता हूँ इस मैच में आपको किस प्लेयर को लेना है, किसको नहीं लेना है, क्या कुछ है, सब कुछ मैं आपको बताता हूँ। दोनों टीम के बीच में सोलह हेड टू हेड मुकाबले हुए हैं। आठ जीता है मेलबोर्न रेनेगेड्स ने, आठ जीता है यहाँ पे एडिलेड स्ट्राइकर की टीम ने। एडिलेड स्ट्राइकर की टीम लास्ट ईयर की चैंपियन टीम है, डिफेंडिंग चैंपियन है। इस सीजन एडिलेड स्ट्राइकर ने एक मैच खेला है, जीत के आ रही है। वहीं अगर मैं मेलबोर्न रेनेगेड्स की बात करूँ तो एक मैच खेला है और हार के आ रही है। जो मैंने अभी कुछ देर पहले बताया कि उन्होंने लगभग चेस कर लिया था, अच्छी बैटिंग की थी। 188 का टारगेट इनको दिया था ब्रिस्बेन हीट ने, जिसके जवाब में ये 181 इन्होंने बना लिया था, अच्छी बैटिंग की थी। एक बात और मैं बता दूँ, जो विमेंस के मैचेज होते हैं वो रिस्की होते हैं, क्योंकि आप देखोगे जितने अपोनेंट हैं उनकी टीम और आपकी टीम सेम होगी, क्योंकि विमेंस में बहुत ज़्यादा एक्सपेरिमेंट करने का मौका नहीं होता है जो कि मेंस में होता है। प्लस कैप्टन भी आपको लगभग सेम ही देखने को मिलेंगे और आज वाले मैच में तो हंड्रेड परसेंट आपको सेम ही देखने को मिलेंगे। कुछ चेंज हो सकता है क्योंकि सामने वाले टीम में भी अच्छे प्लेयर है, तो कौन से प्लेयर लेने लेने हैं कौन से नहीं, वो मैं पहले बता देता हूँ, फिर सी वी सी मैं आपको सजेस्ट करूँगा।
सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं किसकी टीम की, मेलबोर्न रेनेगेड्स की टीम की। हार के आ रही है पहला मैच, लेकिन जो इनकी ऑलराउंडर प्लेयर है हैली मैथ्यूज, अपने लाइफ की सबसे बेस्ट फॉर्म में है। आपके लिए इंपॉर्टेंट है। लास्ट मैच में 20 रन बनाया, 3 विकेट लिया, ओपनिंग करने आती हैं, आपकी टीम में होनी चाहिए। इनके साथ ओपनिंग करने आती है टैमी ब्यूमोंट। आपको पता है लास्ट मैच में 34 बनाया था इन्होंने, बहुत अच्छी फॉर्म में है और एक सेंचुरी भी 3-4 मैच पहले इन्होंने लगाई थी। बहुत बड़ी प्लेयर है। और हैली मैथ्यूज़ का तो आपको पता है ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट सीरीज हुई थी, वहाँ पे इन्होंने सेंचुरी भी बनाई थी और मैच भी विन करवाया था। 79 रन, 132 रन, 3 विकेट लिया था उसमें, एक विकेट लिया था 79 वाले में, तो बहुत अच्छी फॉर्म में है। इसके अलावा वन डाउन बैटिंग करने आएंगी डूली। यहाँ से अगर मैं बात करूँ तो सबसे बेस्ट पिक यही है, बिकॉज ये वन डाउन बैटिंग करने आती हैं। इसके अलावा बी पैटरसन का भी ऑप्शन है, लेकिन ये नीचे बैटिंग करने आती है, ठीक है। अब यहाँ पे नंबर 4 पे इंडिया की best player, one of the best player Harmanpreet Kaur आपको दिखेंगी, आपके लिए मस्ट पिक है। और हरमनप्रीत कौर ने लास्ट मैच में बॉलिंग भी कराई थी, एक विकेट लिया था, 31 रन बनाया था, आपके लिए मस्ट पिक है, आपकी टीम में होनी ही चाहिए। इसके बाद यहाँ पे सी वेब आएंगी, इनको आपको नहीं लेना है, हम बड़े बड़े प्लेयर को ही लेकर के चलेंगे अपनी टीम में। वेयर हैम इनकी एक और शानदार ऑलराउंडर वेयर हैम, ये बैटिंग बॉलिंग दोनों अच्छा करती हैं, 4 ओवर कंफर्म है, 36 रन बनाया था, एक विकेट लिया था, इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट प्लेयर है मैं उसके बारे में ही चर्चा कर रहा हूँ। कोएटे, ये डेथ ओवर में बॉलिंग कराती हैं, विकेट टेकिंग बॉलर है, आपके लिए मस्ट पिक है, आपकी टीम में होनी चाहिए। लास्ट मैच में भी इन्होंने 2 विकेट लिया था। इसके अलावा यहाँ प्रेस्टविच करके प्लेयर है, इनको आप ट्राई कर सकते हो, ये भी 4 ओवर लगभग कराती हैं, लेकिन ये कंसिस्टेंट नहीं होती। लास्ट मैच में एक विकेट इन्होंने लिया था, आप चारों ट्राई कर सकते हो। फिलहाल के लिए सामने वाली जो टीम है वो बहुत तगड़ी टीम है, तो यहाँ पे केवल हम इंपॉर्टेंट बॉलर को ही लेकर के चलेंगे। तो इनकी टीम की तरफ से 4 ओवर कौन कराएगा मैं आपको दिखा देता हूँ। इनकी टीम की तरफ से मेलबोर्न रेनेगेड्स की तरफ से 4 ओवर हैली मैथ्यूज़ कराएंगी, 4 ओवर कोएटे कराएंगी, 4 ओवर वेयरहैम कराएंगी। इन तीनों को हमने अपनी टीम में ले लिया है। इसके अलावा ओवर डिवाइड होगा, एक हरमनप्रीत कौर ने 1 ओवर कराया था, 1 विकेट लिया था। हेवार्ड करके प्लेयर है, उन्होंने 2 ओवर कराया था, तो वो करेंगी। और इसके अलावा सी वेब ने 1 ओवर किया था, तो इस तरीके से डिवाइड होगा। तो हमने मेन मेन 4 ओवर वाले प्लेयर को ले लिया है। अब आगे दूसरी टीम की बात कर लेते हैं। यहाँ से कैथी मैक आपके लिए मस्ट पिक है, ओपनिंग करने आएंगी, 86 बनाया था लास्ट मैच में, तगड़ी फॉर्म में है, बैटिंग पिच है और तो आपको लेना ही चाहिए इनको। वुल्वरेट बहुत तगड़ी फॉर्म में है, केवल इसमें ही नहीं, इन्होंने डोमेस्टिक के अलावा इंटरनेशनल में भी अच्छी फॉर्म दिखाई है। सेंचुरी लगाई थी इन्होंने, 124 बनाया था, 50 बनाया था, ओडीआई मैच वो था, लेकिन बहुत अच्छी फॉर्म में है। ताइला मैकग्राथ आपके लिए मस्ट पिक है, कैप्टन वाइस कैप्टन की एक ये भी चॉइस है। लास्ट मैच में 34 रन बनाया, 2 विकेट लिया। फिर नंबर 4 पे बैटिंग करने आती है बी पैटरसन, आप इनको ट्राई कर सकते हो।
ये ज़्यादा बेटर प्लेयर हैं और बहुत नीचे नहीं आ रही हैं। लास्ट मैच में कुछ खास किया नहीं था, पाँच रन बनाया था। आप इनको बिल्कुल अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। ये आपको जीत हार में यही अंतर क्रिएट करेगा विकेट कीपर का सिलेक्शन, क्योंकि बाकी टीम आपको सेम दिखेगी बाकी मेंबर्स की। इसके बाद आपके लिए इंपॉर्टेंट यहाँ पे है वेलिंगटन, चार ओवर कंफर्म है, तीन विकेट लिया था लास्ट मैच में और बैटिंग आने पे भी अच्छा करती हैं, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। मेगन स्कट ऑस्ट्रेलिया की शानदार बॉलर और इंटरनेशनल लेवल का एक्सपीरियंस है, इंपॉर्टेंट है, तीन विकेट लिया लास्ट मैच में भी, आपकी टीम में होनी चाहिए। अब यहाँ पे एक और बॉलर है, ये मुसांजे, मुसांजवे जो भी नाम है, इन्होंने दो विकेट लिया था लास्ट मैच में, अच्छी बॉलर लग रही थी और दो ही ओवर इन्होंने किया भी था, बट इनको चार ओवर दिया जा सकता है। अच्छी बॉलर लग रही थी लेकिन सामने वाली टीम की बैटिंग तगड़ी है, तो हम केवल इंपॉर्टेंट प्लेयर ही अपनी टीम में लेके चल सकते हैं। यहाँ पे एक बॉलर है जो कि टीम की कैप्टन है, जॉर्जिया एडम्स। ये केवल बैटिंग ही अच्छी नहीं करती है, बॉलिंग बहुत अच्छी करती है, बट लास्ट मैच में इन्होंने बॉलिंग नहीं कराई थी, तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छी और डिफरेंशियल पिक हो सकती हैं। आपको करना क्या है, यहाँ से जो भी बैट्समैन आपको लग रहा है कि फ्लॉप होंगे, ये तो बॉलिंग भी कराती है तो इनको तो लेना ही है इन तीनों में से, और ये वुल्वरेट को भी लेना है, ये कंसिस्टेंट प्लेयर है। टैमी ब्यूमोंट और कैथी मैक कभी कभी जल्दी आउट हो जाती हैं, इनमें से आपको जो भी लगता है जल्दी आउट होंगे, इनकी जगह पे आप जॉर्जिया एडम्स को एक बार ट्राई करना, ये आपको अच्छा पॉइंट दे सकती हैं, भले ही पहले मैच में बॉलिंग करने का मौका नहीं मिला। इसके बाद यहाँ पे डी गिब्सन एक डिफरेंशियल पिक है। लास्ट मैच की बात करें तो इनको ये बॉलिंग करने का मौका नहीं मिला था और अच्छा कर सकते हैं। एक बार्सबी करके प्लेयर है, ये भी बहुत विकेट लेती हैं। लास्ट मैच में विकेट इनको नहीं मिला था, बॉलिंग की बात की जाए तो इन्होंने एक ओवर कराए थे। तो ये सभी डिफरेंशियल पिक हैं। फिलहाल के लिए ये टीम बन के तैयार हुई है और मैक्सिमम लोगों की आपको यही टीम देखने को मिलेगी। कुछ लोगों ने यहाँ पे जे डोली की जगह पे बी पैटरसन को लिया होगा, वो ज़्यादा अच्छी बैट्समैन है। कैप्टन आपको बनाना है हैली मैथ्यूज़ को, वाइस कैप्टन आपको बनाना है ताहिला मैकग्राथ को। ये सबसे सेफ पिक है, कुछ लोग ये भी करके आएंगे। यही आपको देखने को मिलेगा सभी की टीम में, बाकी कोई अंतर नहीं देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं पेड मेंबरशिप की। हमारा एकमात्र व्हाट्सएप नंबर है nine one four zero two double three four seven four. Telegram पे कांटेक्ट करना at the rate Saga Flashback Ankur type करके आप मैसेज कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हमारा चार्ज मार्केट में सबसे ज़्यादा हाई है और सबसे बड़ी विनिंग भी हमारी और हमारे मेंबर्स की ही होती है। हम लोग लाखों रुपए पेमेंट करते हैं न्यूज़ कलेक्ट करने के लिए, उसी रेशियो में हमने चार्जेस रखे हैं। अगर आप लॉस में हो तो आपको ये अपॉर्चुनिटी अवेल करनी चाहिए, क्योंकि WBBL हमारी one of the most profitable series है और उसमें आपको कंटिन्यू हमारी विनिंग देखने को मिलेगी। और सेम वर्ल्ड कप का ये पैकेज आप ले सकते हो। वर्ल्ड कप में अभी बहुत सारे जैकपॉट मैचेस बचे हुए हैं, उसका भी फ़ायदा आप उठा सकते हो। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। आपका होस्ट है दोस्त Ankur is signing out. Bye bye.